Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी, हम सबकी चहेती और दबंग वकील हिंदुस्तानी शेरनी Nazia Elahi Khan जी, जो कि बात करेंगी हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में और Bharat की तरक्की के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
ये है कि यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट सीट के लिए भी India को के हवाले से नाम को सामने लाया जा रहा है। और बड़ी खबर ये है जो कि हमने इंट्रो में भी डिस्कस की कि एलॉन मस्क के हवाले से खबर आ रही है कि वो टेस्ला प्रॉपरली अब India में मैन्युफैक्चरिंग करने जा रहे हैं। क्या कहने चाहेंगी आप इस हवाले से, इस खबर के हवाले से और ओवरऑल जो मल्टीनेशनल कंपनीज India में आ रही हैं?
हाँ हाँ, नहीं नहीं, डेफिनेटली जिस हिसाब से हमारा Bharat तरक्की कर रहा है इकोनॉमिकली, बहुत वास्ट और फास्ट है। हम जीडीपी में एट एट परसेंट पर आपने देखा ही होगा कि निर्मला सीतारमन जी ने कहा, तो हर एक एंगल से देखा जाए, सुरक्षा की तरफ से अगर आप देखें तो हमारी सेना दल है, हमारी नेवी दल है, सब सब इतनी स्ट्रांग है कि बड़ी सी बड़ी कंपनीज भी यहाँ पर आकर के स्पेंड एक्सपेंस करने को तैयार है, यहाँ पर काम करने को तैयार है।
जी।
और मैंने बार बार इस बात को बड़ी जिम्मेदारी से शोएब कहा है कि हर देश, हर एक देश, मतलब हम लोग जानबूझ करके Pakistan को साइड रख रहे हैं क्योंकि अब वो तो बच नहीं रहा है, तो हर एक देश इंक्लूडिंग 56 मुस्लिम मुल्क Bharat से एक्वेंटेंस नहीं, Bharat से फैमिली की तरह रिश्ता रखना चाहता है, क्योंकि आ, आने वाले 2024 के लोकसभा इलेक्शन के बाद हमारी इकोनॉमी, जो मोदी जी ने कहा है कि थर्ड टर्म थर्ड पोजीशन नहीं, वो थर्ड टर्म और सेकंड पोजीशन जाएगा। और ये मैं पूरी जिम्मेदारी से आपको कह रही हूँ, क्योंकि जो
तो ये आपका जो क्लिप या जो प्रोग्राम है, ये जाहिर बात है हम रिकॉर्ड करके अपलोड भी करेंगे और ये एक मतलब एक रिकॉर्ड के तौर पे मौजूद रहेगा। थर्ड, मुझे तो थर्ड तीसरे नंबर पे आना, मतलब नो डाउट मैं चाहता हूँ तीसरे के बजाय दूसरे पे आए, पहले पे आए, जो मेहनत कर रहे हैं वो मतलब उन्हें कामयाबी मिले, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि तीसरे पे कहीं ना कहीं आ सकते हैं, दूसरे पे मुश्किल लगता है मुझे।
हाँ हाँ
लेकिन
हाँ, तो इस इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैं चाहूंगी कि एक बार एक दिन हम लोग एक एक रिकॉर्डिंग पर बैठे जिसमें मैं सिर्फ उन तमाम प्रोजेक्ट्स की लिस्ट बताऊंगी आपको जो ऑलरेडी 80% कंप्लीट हो चुके हैं।
जी,
पर हमारा काम क्या है कि हम पहले बोलते नहीं है, पहले करते हैं तब बोलते हैं, तो वो, वो
और दुनिया फिर बोलती है, फिर उस दुनिया बताती है कि भाई India पांचवी बड़ी इकानमी, तीसरी बड़ी इकानमी बनने वाला है।
फिर दुनिया बोलती है। तो जो लिस्ट में तो जो लिस्ट मेरे पास है शोएब आ, आ, हमारे प्रोजेक्ट्स का, उस हिसाब से मैं बड़ी मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से बोल रही हूँ कि third term third position economy का नहीं होगा। मोदी जी के नेतृत्व में थर्ड टर्म में सेकंड पोजीशन इकोनॉमी पे हमारा होगा। और आईमैक कॉरिडोर के बाद तो आप देखिएगा कि Bharat और कितना शाइन और ब्राइट करेगा। अब थोड़ा सा आपके pakistan के बारे में बात करते हैं, मतलब टेस्ला अगर एक्सपेंस कर रहा है या आकर के यहाँ पर अपनी चीजों को इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो it's not a big deal, हमारे लिए बहुत प्राउड की बात है, बहुत प्राउड की बात है।
इन्वेस्टमेंट कर
अब आप देखिए आपके pakistan को 26 अरब डॉलर वापस करना है आपको इसी 2024 में।
जी जी।
अरब भी, अरब ने भी फिर आप लोगों को लताड़ लगाई है। अरब ने कहा है कि भाई जो तुम तीन तीन अरब तीन तीन अरब डॉलर करके जो मेरे से लिए थे वो तो हम तुमको खाने पकाने को दिए नहीं थे, वो तो हमने तुमको रखने को दिया था, तुमको समझाने को दिया था, पर फिर अब फिर से वही आ गया है शरीफ शरीफ दोनों भाई, वो कर देंगे, खा लेंगे, पिट देंगे, मार देंगे, तुम सुन्नी हो, तुम शिया हो, तुम अहमदी हो, अरे मियाँ मिट्टू उठा लो उस सारी हिंदू लड़कियों को, कर दो उनका सलवार खोल दो, तलवार दिखाओ और और मजहब मजहब चेंज करवाओ। तो इन सारी चीजों से pakistan निकल नहीं रहा है। बेसिकली शोएब, इन सारी चीजों से pakistan निकल नहीं रहा और निकलना भी नहीं चाहता है, निकलना भी नहीं चाहता है। अब आप बताइए तो pakistan, जरा सुन लीजिए अपने बारे में शोएब, शोएब अपने बारे में सुन लीजिए ना थोड़ा सा।
नहीं, आम पब्लिक निकलना चाहती है नाजिया जी, आम आम जो एजुकेशन। जी जी।
हम तो बोलते ही रहते हैं अपने Bharat के बारे में और वो तो पूरी दुनिया बोलती है, पर आपकी सच्चाई भी तो लोगों को समझ में आनी चाहिए ना, आपकी सच्चाई भी तो लोगों को सुनना चाहिए ना।
ठीक है।
अब मुझे एक बात बताइए कि ये 26 अरब डॉलर वापस कैसे करेंगे आप लोग, कैसे करेंगे?
उसके लिए फिर से कर्ज लेंगे।
ऐसे रमजान के महीने में, इतने मुबारक महीने में, जहां पर शैतानों को जंजीरों में बांध दिया जाता है, और उस महीने में भी आपके यहाँ छह साल की बच्ची प्रिया गायब हो जाती है, किडनैपिंग हो जाती है। रमजान के तीस दिन में कहा जाता है कि शैतान तो झांक भी नहीं सकता है, बड़े से जंजीरों में उसको बांध दिया जाता है। तो फिर से द औरत फाउंडेशन ने 190 लड़कियों के बलात्कार के बारे में क्यों लिख करके दे दिया असेंबली को? कैसे बलात्कार कैसे हो रहा है इस्लामिक देश pakistan में, वो भी रमजान के महीने में? शोएब, हमारा देश तो तरक्की कर रहा है, छोड़िए ना, ले, लेकिन आपका देश तो इस्लामिक देश है, यहाँ कैसे बलात्कार हो रहा है वो भी रमजान के महीने में?
और फिर ये सारी चीजें हम जब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे बैठते हैं, लाइक सोशल मीडिया, यूट्यूब पे, जिसमें इंडिया के लोग मौजूद हैं, बांग्लादेश के लोग मौजूद हैं, ईरान के लोग मौजूद हैं, अफगानिस्तान के लोग, नेपाल से लोग सुनते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में जब ये सब चीजें, और फिर मैं इसे झुठला नहीं सकता, मतलब मैं कैसे कह दूं कि नहीं जी नाजिया इलाही खान झूठ बोल रही हैं, जबकि मतलब ऐसी बात है, ऐसी बात हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया कह रहा है, तो फिर खामोशी, मजबूरन खामोश रहना पड़ता है और दिल में यही ख्वाहिश रहती है, कोशिश रहती है कि कहीं pakistan की बेहतरी हो जाए, कहीं हमारे अंदर अवेयरनेस आए, इंसानियत आए, कि हम भी कहीं पे किसी के सामने प्रॉपरली प्राउड से ये कहें कि भाई हाँ pakistan डेवलपमेंट की तरफ जा रहा है, जो था वो पास्ट में था, अब बेहतरी हो रही है। दिल करता है, ख्वाहिश होती है, लेकिन सुनना पड़ता है क्योंकि सच्चाई है। और ये जब तक हम इन चीजों को नहीं सुनेंगे, इन चीजों के ऊपर वर्क नहीं करेंगे, शायद बेहतरी भी उस तरीके से नहीं आएगी। नाज़िया जी, लास्ट में आप क्या कहना चाहेंगी, चाहे pakistan से लोग सुन रहे हैं, चाहे Bharat से लोग सुन रहे हैं, या दुनिया में कहीं से भी लोग सुन रहे हैं, किसी एक कंट्री के बगैर, किसी एक मजहब के बगैर, ओवरऑल इंसानियत को लेके कोई एक मैसेज रमजान के महीने में, लास्ट वीक में कोई मैसेज ऐसा देना चाहे पीस और पॉजिटिव, पॉजिटिविटी का,
मैं Bharat, pakistan, बांग्लादेश, सभी देश की, सभी देश की मैं बेटियों से हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अपने हक के लिए लड़ना सीखें।
किसी, हाँ
और रमजान को मैं कोट नहीं करना चाह रही हूँ बिल्कुल भी, वो एक मजहबी चीज है, उसको कोट करके क्या ही होगा। आ, मुझे ऐसा लगता है कि सभी देश में बेटियों को आगे बढ़ना चाहिए और शिक्षित होना चाहिए, वोकल होना चाहिए, अपने हक के लिए लड़ना चाहिए।
बिल्कुल।
और जिस तरह से pakistan इस्लामिक देश होते हुए भी बर्बाद होता चला जा रहा है, मेरे Bharat के की बेटियों को एटलीस्ट इस बारे में सोचना चाहिए। मुझे पता है मुसलमान लड़के जो है वो अपने ही धुन में लगे हुए हैं और बहत्तर वर्जिन हूरों के चक्कर में ही लगे हुए हैं, वो नहीं समझेंगे, वो मुझे गालियां ही देते रहेंगे, लेकिन मेरी Bharat की मुसलमान बेटियां मुझे जरूर समझेंगी। और खास करके मैं अपने Bharat की, बांग्लादेश की और इंडोनेशिया की जितनी भी मुस्लिम कंट्रीज है वहां की हिंदू बेटियों के लिए मैं आपसे हाथ जोड़ करके बोलना चाहूंगी कि मुस्लिम लड़कों पे भरोसा मत कीजिए, वो भरोसे के काबिल नहीं है, क्योंकि वो अपने मजहब की बेटियों को, अपने मजहब की बहनों को, अपने मजहब की लड़कियों को जब वो इतना जलील कर सकते हैं, इतना इतना बेइज्जत कर सकते हैं, तो आप तो गैर मजहब से आ रही हैं, आपको क्या ही छोड़ेंगे वो। तो मैं मैं इतना ही रिक्वेस्ट करूंगी जितनी भी गैर मजहब की बेटियां हैं हमारी।
चलें नाज़िया जी, डेफिनेटली जो आपने एजुकेशन की बात की है उससे मैं हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ। और बाकी जो आपने बोला कि भाई इन पे ट्रस्ट करें या उन पे ना ट्रस्ट करें, उसके ऊपर मैं कुछ खास कमेंट नहीं कर सकता, क्योंकि मेरा ये मकसद रहता है या सोच रहती है, आप, मैं ये नहीं कहता आप गलत कह रही हैं ठीक कह रही हैं, आपकी अपनी सोच है, लेकिन मेरी ये ख्वाहिश रहती है कि ह्यूमैनिटी को सबसे आगे रखा जाए, बजाय मुस्लिम, हिंदू, क्रिश्चियन, सिख, किसी को आगे या पीछे रखने के, चाहे
नहीं शोएब, मैं मैं शोएब मैं एक सेकंड लूंगी, एक सेकंड लूंगी सिर्फ, ये मेरी अपनी सोच नहीं है, मेरे पास केसेस के पूरे लिस्ट है।
जी
और हमेशा आफ्ताब ने ही श्रद्धा की बोटियां की है, हमेशा नासिर खान ने ही सूजन जॉर्डन का बलात्कार किया है। तो ये लिस्ट है भाई।
ठीक है, देखने वाले इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? आज एक मतलब टॉपिक तो स्टार्ट हुआ लेकिन बहुत ही अलग किस्म की एक डिबेट, एक जो है हमारी डिस्कशन रही। देखने वाले जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि नाज़िया इलाही खान ने आज जो बातें की हैं आप उससे कितने परसेंट एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं, कमेंट में बताइएगा। और जो मेरे सवाल थे, अगर मेरा कोई सवाल गलत है तो उस हवाले से भी आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफ़िज़।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह सोहैब चौधरी के सवाल और नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज से दिए गए जवाब आपको काफी पसंद आए होंगे और आपको इस वीडियो में बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे नाजिया खान जी ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat पे, बल्कि अपनी सोच, अपने व्यूज दिए Bharat की इकोनॉमी और Bharat की तरक्की के ऊपर। और आपने देखा ये सुन के सोहैब चौधरी भी एकदम हैरान थे। और आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी इसकी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट था, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम चैनल पे डाल चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखा तो आप जाके उसे भी जरूर देखें, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.